SM Studies YouTube channel अंतर्गत व्याकरण विभाग सहर्ष स्वागत। विषय hindi, विभाग व्याकरण, घटक विराम चिन्ह, कक्षा पांचवी से दसवीं तक उपयुक्त। viramchinh की परिभाषा, वाक्य पढ़ते समय कहाँ रुकना, कितना रुकना, वाक्य का भाव कैसे प्रकट करना इत्यादि बताने के लिए जिन विविध चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। viramchinh ke prakar कुल मिलाकर आठ है। पहला पूर्ण विराम, दूसरा अल्प विराम, तीसरा अर्धविराम, चौथा प्रश्नवाचक चिन्ह, पांचवा विस्मयादिबोधक चिन्ह, छठा अवतरण चिन्ह, सातवां निर्देशक चिन्ह और आठवां योजक चिन्ह। पहला प्रकार पूर्ण विराम। विधानात्मक वाक्य पूर्ण हुआ है यह दिखाने के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे पूर्ण विराम कहते हैं। उदाहरण, पहला, मैं बाहर गया था। दूसरा, राजू लड्डू खा रहा है। दूसरा प्रकार अल्प विराम। वाक्य बोलते समय बीच बीच में ठहरने के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे अल्पविराम कहते हैं। उदाहरण, चलो जरा सैर करें। दूसरा, मैदान में तन्मय, चिन्मय, केतन और समीर खेलने के लिए गए थे। तीसरा प्रकार अर्धविराम। वाक्य में जब ठहराव अल्पविराम से अधिक और पूर्णविराम से कम हो तो अर्धविराम का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, पहला, हम आपस में कितना भी लड़े, कितना भी टकराए, पर बाहरी शत्रु के सामने हम एक है। चौथा प्रकार प्रश्नवाचक चिन्ह। प्रश्न पूछने के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे प्रश्नवाचक चिन्ह कहते हैं। उदाहरण, पहला, तुम्हारा नाम क्या है? दूसरा, तुम कौन सी कक्षा में पढ़ते हो? पांचवा प्रकार विस्मयादिबोधक चिन्ह। वाक्य में हर्ष, शोक, विस्मय इत्यादि व्यक्त करने के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे विस्मयादिबोधक चिन्ह कहते हैं। उदाहरण, आ गाड़ी छूट गई। दूसरा, वाह बहुत अच्छा काम किया तुमने। छठा प्रकार अवतरण चिन्ह। किसी के कहे वाक्य को जो का त्यों व्यक्त करने के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे अवतरण चिन्ह कहते हैं। इसके दो भेद हैं। पहला इकहरा अवतरण चिन्ह, जिसे हम अंग्रेजी में सिंगल इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं, और दूसरा दोहरा अवतरण चिन्ह, जिसे हम डबल इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं।
इकहरा अवतरण चिन्ह, शीर्षक, पुस्तक, संस्था का नाम निर्देशन करते समय इसका प्रयोग किया जाता है। पहला, आपने हमारा स्पेसशिप देखा? दूसरा, हमारे गांव में स्पंदन नामक हॉस्पिटल है। दूसरा, दोहरा अवतरण चिन्ह, किसी के कथन को दिखाने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। पहला, एक लड़के ने खड़े होकर पूछा, वे भाषण विश्वसनीय कैसे माने जा सकते हैं? दूसरा, वीरेंद्र ने कहा, मैं व्यस्त हूँ। सातवां प्रकार, निर्देशक चिन्ह। जहाँ एक शब्द या शब्दों को दूसरे शब्दों से अलग किया जाता है तथा आगे किसी विशेष बात का उल्लेख किया जाता है, वहाँ प्रयुक्त होने वाले चिन्ह को निर्देशक चिन्ह कहते हैं। उदाहरण, चिड़ियाघर में कई जानवर, शेर, हाथी, हिरन देखने को मिलती है। आठवां प्रकार, योजक चिन्ह। दो शब्दों को युग्म बनाने के लिए या एक ही शब्द को दो या अधिक बार दोहराने पर योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, रात दिन, धीरे धीरे। धन्यवाद।